हेलो एवरीवन, आज हम Company Law का जो केस डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है Daimler Company Limited versus Continental Tyre and Rubber Company Great Britain Limited. इस केस को समझना बहुत ज़रूरी है और यहाँ पे इस केस को हम कॉर्पोरेट वेल इस पे बहुत इंपॉर्टेंट इसको इंटरप्रिटेशन के तौर पे लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इसके फैक्ट स्टार्ट करते हैं। जर्मन सिटीजन्स क्या करते हैं, एक कंपनी इनकॉर्पोरेट करते हैं इंडिया में। यहाँ पे ये केस कब का है, ये केस, अ, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम का है, 1916। तो ये इसका रोल यहाँ पे क्या है वो अभी हम देखेंगे। तो जर्मन सिटीजन्स यहाँ पे कंपनी इनकॉर्पोरेट करते हैं इंडिया में, लेकिन इसके सारे शेयर्स जो हैं इस जर्मन कंपनी के पास होते हैं। इसके सारे शेयर्स वहाँ पे होते हैं जर्मनी में, और इसके साथ ही यहाँ पे जो भी सारा माल, अ, आता है यहाँ पे वो भी सारा जर्मनी से आता है। और इसके पास इसके सारे शेयर्स जो हैं, सिर्फ एक दो शेयर को छोड़ के, अ, वो सारे शेयर्स भी इसके जर्मनी में होते हैं और सारा मटेरियल भी जर्मनी से सप्लाई होता है। तो इसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि ये जो कंपनी है इंडिया में, अ, इसका नाम ही डैमलर होता है। ये कंपनी ट्रेड डेप्ट्स के लिए क्या करती है, केस फाइल करती है। यहाँ पे अब फर्स्ट जो स-, अ, फेज़ है यहाँ पे जर्मन सिटीजन्स का जो इनकॉर्पोरेट करते हैं इंडिया में कंपनी। सेकेंड फेज़ आता है यहाँ पे, अ, ये कंपनी का। अब ये कंपनी क्या कर रही है, अ, एक केस फाइल करती है और इंग्लैंड की इंग्लैंड बेस्ड कंपनी होती है जो इंडिया में, ये जर्मन बेस्ड कंपनी है इंडिया में, वो इंग-, अ, इंग्लैंड बेस्ड कंपनी होती है इंडिया में, और जिसका नाम ही यहाँ पे Continental Tyre होता है। तो यहाँ पे ये जो कंपनी होती है, ये कंपनी क्या कर देती है, रिफ्यूज़ कर देती है इनको जो डेप्ट है उसको पे करने से। पूरा मैटर जब कोर्ट में जाता है तो इंग्लैंड की कंपनी कहती है कि सिंस, अ, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट चल रहा है तो ये हमारी एलियन कंपनी है और ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर हम इनको कोई भी पैसा नहीं देंगे क्योंकि वो पैसा ये हमारे अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। अब इसके साथ यहाँ पे जो डैम-, अ, जो डैमलर कंपनी होती है, अ, ये वाली कंपनी, इसका कहना ये होता है कि हम एक सेपरेट लीगल एंटिटी रखते हैं क्योंकि यहाँ पे इस, अ, जर्मन सिटीजन्स ने हमें इनकॉर्पोरेट कराया है, हम, अब हम इंडियन कंपनी हैं। तो यहाँ पे कोर्ट का कहना ये होता है कि आ, इसकी ये बात ठीक है कि कंपनी जब इनकॉर्पोरेट होती है वो सेपरेट लीगल एंटिटी होती है उसकी, बट इस केस में आपके पास सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है क्योंकि आपका, आपको जर्मन सिटीजन ने इनकॉर्पोरेट तो किया बट आपके सारे शेयर्स भी जर्मन सिटीजन्स के पास हैं, आपको जो भी सारा माल एक्सपोर्ट किया जा रहा है वो भी जर्मन सिटीजन्स के, अ, थ्रू ही किया जा रहा है और वर्ल्ड वॉर चल रहा है। यहाँ पे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि अगर इंग्लैंड बेस्ड कंपनी आपको पे करेगी तो वो पैसा उसके अगेंस्ट इस्तेमाल हो सकता है।
तो यहाँ पे कोर्ट जो है वो क्या करती है, वो उनको सेपरेट लीगल एंटिटी मानने से क्या कर देती है, मना कर देती है और lifting of corporate veil allow करती है। तो इस केस में इतना ही है। See you in the next video. Thank you.